कि रिकार्ड वेट आफ सेंट्रल माक्सिमा कि सेंट्रल माक्सिमा की विट्फ फाइंड करते हैं तो विट्फ फाइंड करेंगे तो यहां से देख लो यह है ऐसे परते हैं यह डायफ्राक्शन है fron off our diffraction है plain wave incident Plain wave से यहां भी है में Central माक्सिमा की विट्फ कितनी होगी फर्स्ट मिनिमा के बीच में होगा दोनोh side यहां पे सबोनोh side में जो है minima होगा यहां पे तो इन डो tipo मिनिमा जो एंगुलर पोजिशन है इन दो मिनिमा की जो एंगुलर पोजिशन है ठीटा और यह जो है वू तो जो बूइन अंगुलर विरत होगि अंगुलर विटाफल्स सेंटरल मैक्समा इस टूधीटा आइंगुलर विट 하고 है ठेशा निकालेंगे linear width अगर यह बाइभ तो यह से प casting अगर टीकिवेन ए यहां से डीए को लिनियर विड्च how squat linear width क्या हो जाएगी linear width is equal to 10-thEak seemed like कर agents तो यह हो जाएगा टैनदीटा टैनदीटा इसदिटा इस इकल टो वाई बाइदी सो तो लिनियर हैं इसको जो है ऐसे सकते हैं घच्छ these also value विड्स जो हो जाएहगे इसके विट है इस कोल्ठ डी ए से हैं घच्छ अब इसमें एक्ट्ट कालकुलेशन है अब अब इसमें डाइसन किया की sleutho होगा जो कि जनरल ही होगा थीटा अगर स्मॉल होगा तो फॉर इस्मॉल थीटा के लिए हम लिखेंगे पॉर इस्मॉल थीटा पूर स्मॉल थीटा इस मॉल्थिटा इस इकल डी साइन थीटा यह तो फ़ डिफ्रेंस फर्स्ट मीनिमा के बीच में हैं तो साइन थीटा इस इकल टू लैमड़ा भाई डी अब यहां से एक चीज ऑब्सफ करो साइन थीटा is equal to lambda by d यहां से एक चीज़ भी जबर करना है कि अगर है ढिएंटी हम चोटा करते जाता हैं concer hardware करेंगे अगर टिक्रीज होगा तो यह quantity lambda भाई डी क्या होगा इनópरी इंक्रीज होगा तो थीटा क्या होगा इंक्रीज होगा मतलब क्या एक Central Maxima की width बढ़ती जाएगी central maxima के width बढ़ती जाएगी मतलब diffraction उतना prominent होगा जिसके लिए मैं बोल रहा था कि exactly अगर d is equal to lambda हो गया exactly अगर d lambda हो गया जो कि light के case में possible नहीं है अगर d is equal to lambda होगा theta 90 degree मतलब पूरे screen पे central maxima ही है पूरे screen पे central maxima है बट ऐसा हो नहीं सकता है ऐसा होता नहीं है तो होता जो है वो क्या है कि d जो है अगर wavelength के comparable हो जाए मतलब micrometer के range में अगर हो जाए तो micrometer के range में हमें वो prominent होता है अगर large होगा डी की value large होगा ओपनिंग का साइज जादा होगा तो लैम्डा वाइडी क्या होगा वो स्मॉल होगा लैम्डा वाइडी स्मॉल होगा तो साइन थीटा स्मॉल होगा sin theta small होगा तो theta small होगा मतलब diffraction उतना clear नहीं होगा theta कम होने का मतलब क्या बहई वह straight line में ही चलता जा रहा है theta ज्यादा मतलब bending ज्यादा, theta कम मतलब bending कम िसलिए मैं starting में बोलाते हैं कि small aperture के साथ diffraction prominent है, diffraction visible है अगर small aperture नहीं होगा तो diffraction हो तो रहा है है बट उतना वीजिबल नहीं है हम अल्मोस्ट उसको स्टेट लाइन पाथ लाइट का मान सकते हैं कि समझे कि यह सब्सक्राइब करने के लिए हमाई क्वेशन होना चाहिए तब जाके हम हम कुछ इस पे बोल पाएंगे तो यह हो गया अब थीटा समॉल है तो यहाँ तो चीटा सब्सक्राइब यह हूँ उद्टा तू रहे हैं टीटा और हुआ है यह हुआ के वारे में तुरह सुचते हैं वहीं फ़र्स्ट मैक्सिमा विठ कितनी है क्योंकि एक इमपोर्टेंट फीचर आज का फर्स्ट मैक्सिमा कहां पर बना हुआ है फर्स्ट मैक्सिमा मालो यह स्क्रीन है यह ओपनिंग यह स्क्रीन तो यहां पर तो हमारा सेंट्रल था सेंट्रल के बाद फिर यह फर्स्ट मैक्सिमा मतलब वह फर्स्ट मीनिमा और सेकेंड मीनिमा के बीच में होगा फस्ट मीनिमा मिला लेमड़ा और यहां पे मिला 2 लेमडा तो यह इसकी एंगुलर पोजिशन हो जाएगी ठीटा 1 और यह एंगुलर पोजिशन हो जाएगी ठीटा 2 इंग्जाक्न करेंगे तो वाट इस दे एंगुलर विट्थ आफ फैस्ट मिनिमा ठीटा 2- jan वान ठीक है वाट हमारे एंगल्स अगर स्माल है एंगल आधे स्माल 244 पॉट है दिगरी 10 डिगरी तक अगर है तो उसकेस में क्या होगा विड्थ आफ फ्रस्ट मीनिमा एंगूलर विट आफ फस्ट मिनिमा मैंगल हैं इसको क्या लिखे रहा हूं साइन तीटा टू-3 तीटा-1 एंगल होगा तो जो नहीं तो होगा वही लिखेंगे साइन थीटा टू कि वैल्यू यह क्या हो जाएगा टू लैम्डा यह क्या हो जाएगा टू लैम्डा बाइटी तो यहां पर जो है यह बहुत ही प्रॉमिनेंट और इंपॉर्टेंट फीचर है हमें बस यह चीज़ अगर मतलब कहोगे कि स्लेबस वाइस तो स्लेबस वाइस तुम्हें बस समझना है विट्ट आफ प्रिंसिपल मैक्सिमा सेंटरल मैक्सिमा एंड कंपैरिजन विद अधर मैक्सिमा तो कंपैरिजन विद अधर मैक्सिमा में देखेंगे कि जो लोकेशन से उनकी क्या है कि वेट्ट आफ सेंटरल मैक्सिमा इस डबल एस कंपेर्ड तू अधर मैक्सिमा विट्ट आथा है प्रूव दाट विट्ट आफ सेंटरल मैक्सिमा विट्ट आफ सेंटरल मैक वेट आफ शेंटरल मैक्सिमा एज डबल आफ है एनिअधर मैक्सिमा क्योंकि अगर थीटा इस्मॉल के लिए सब कुछ है स्थीटा इस्मॉल के लिए सब कुछ है कहीं पर भी करेंगे तो n-1 लेंडा डिफरेंस करेंगे लेम्डा वइडी आएगा तो किसी भी दूसरे जो मैक्सिमा है उनके कम्परिजन में सेंट्रल मैक्सिमा की विट डबल होती है यह याद रखना है सब्सक्राइब कि अवह करें नागे की कि अवह सब्सक्राइ एक मैं व स्थीया की कि री वर्सज़्स पादिफिर्स लेबड़न इसके लिए graph draw करना है plot करना है कि यहां पर intensity maximum है i0 तो उनकी values यह तो central maxima हुआ central maxima formula जो है उसके बाद फिर first फिर उसके बाद second ऐसे तो यहां पर पार difference lambda 2 lambda 3 lambda तो इनकी intensity लैम्डा बोल सकते हैं से माइनस लैम्डा माइनस टू लैम्डा माइनस ट्री लैम्डा तो यह maximum central maximum i0 है तो यहां पर इसको फाइंड करोगे यह i0 by 22 कहां से फाइंड करोगे जो intensity का formula है कि secondary इसका first और यह second का कितना होगा intensity यह find करना है हम एक question लेते हैं मालो विट्थ वगरा find करने के लिए कि जो small d है small d is equal to one micrometer 1 micrometer lambda is equal to 5000 angstrom capital D is equal to one meter two meter capital D is equal to two meter तो lambda 5000 यह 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 चीज़ है find the width of central maxima angular width and linear width find angular width and linear width of central maxima angular width and central linear width कुछ भी mention नहीं है तो कौनसी width angular width अगर question में सिर्फ दिया हुआ है width find करना है तो angular width angular width किसमे theta radian में angular width जो हम बताएंगे वो किसमे रेडियन में डिगरी में नहीं बताना है कि समझे है कि कुछ थोड़ा option बताओ थोड़ा इसको चार्ज में लगा तो तो इस small d है one micrometer है two है तो यहां से हम find कर लेंगे central maxima कहां पर first minima की जो angular position होगी कि यह हमारी यह है यह है ऐसे है और यहां से फ्राना फर है पैरलल यहां से incident हुआ यह है central point यहां से light ऐसे पहुंच रही है यह हो गया theta तो यह तो first minima के बीच में जितना बन रहा है वही है first minima कहां बन रहा है lambda lambda जांपर होता है तो d sin theta part difference होगी है d sin theta d sin theta is equal to lambda तो d is equal to 1 micrometer sin theta is equal to lambda by d d की value पूट करतेंगे 5000 यह जो है 5000 एंस्ट्रॉम divided by d है 1 micrometer 1 into 10 power minus 6 यह हो गया sin theta तो यह 10 to the power minus 0.5 30 degree 0.5 मतलब 1 by 2 yes sin theta is equal to 1 by 2 तो वहां से theta is equal to 30 degree अब यह small नहीं है यह small नहीं यह small नहीं है यह small नहीं है थो क्या होगा angular width कितनी हो जाएगी 60 degree जा अंगुलर विर्ट यह से टो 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 एंगुलर विट्स इकोल टो 60 degree रेडियन में बताएंगे इसको क्या हो जाएगा 5 by 6 इतने में 10- coalनों लेंगे लिनियर चैन ड savez क्थी संब्सक्रीस अरुआ तरह जा 1.5B3 था याज। 5 by 3 總aken 5 by 3 जा में में हम смож yard in Elton के लिए तैंन थर्टी इपर हें आधन थे थे जगह लिनियर विट्थ टैन थीटा ले लेंगे लिनियर वेर्थ इस इकोल टू टू डी तो यह जाएगा टू इन्टू टू इन्टू टैन थर्टी हो जाएगा वन बाई रूट थ्री तो यह जाएगा फोर बाई रूट थ्री ज्वाइ रूट थ्री तो ठीक है फोर बाई रूट थ्री मिटर मतलब इसका स्प्रेड इतना ज्यादा हो जाएगा अब डी को हम बला सकते हैं डी को बला के इसको तो जो है 1 mm पर चेक कर सकते हो तो इतना ज्यादा इस प्रेड है इसका जितना शॉर्ट होता जाएगा वन मिली मेटर फाइंड करेंगे तो थोड़ा श्रिंक हो जाएगा उसकेस में जो है यह थीटा जो है वह कम आएगा कम आएगा तो आपर हम डारिक्ट बोल सकते हैं बियुआ करना है तो एक तो स्दोक्ष्स पर आएगा प्राबलम फार्ड इस इकॉल टुण मिलिमेटर नहीं हूं तो कुष्टीन जो इस पर आएगा बहुत डारेक्ट रहेगा इवर इन टेंसिटी का भी फर्मला नहीं है इंटेंसिटी पाहर्मा भी नहीं नहीं है है इसको याद रखना है अचाहिए थोड़ा इसोलेटेड टापिक रहता है जनरली कोई उतना इसको पढ़ता नहीं है में स्टीम नहीं है तो भी तो इसमें सिर्फ समाज लेने से क्वेस्टन सही हो जाएगा सर अपने लिए डिस्टंस निकानने के लिए अपना थीटा क्यों लिया